5 दिन 5 चीजें घी में भून कर खा लो, सांड जैसी ताकत आएगी, 100 साल तक आप हेल्दी जिएंगे, कमजोरी आपकी दूर हो जाएगी, khoon ki kami दूर हो जाएगी, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारियों में भी रामबाण औषधि। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसी औषधि लेकर आए हैं जिसका सेवन यदि आप एक बार भी कर लेते हैं तो आपका शरीर ताकतवर बन जाएगा, सांड जैसी ताकत आ जाएगी आपके शरीर के अंदर। और दोस्तों 100 साल तक आप हेल्दी हष्ट पुष्ट जिएंगे। दोस्तों औषधि बनाने के लिए आपको चाहिए इस तरीके से मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने दोस्तों काफी पौष्टिक होते हैं, ये पेट से जुड़ी सारी समस्याओं को दूर कर देती हैं। जैसे कि यदि आपको एसिडिटी होती है, कब्ज होती है या कोई और अन्य बीमारी है पेट की, उनमें ये रामबाण औषधि है। मूंगफली के दाने खाने से दोस्तों शरीर में ताकत आती है, कमजोरी आपकी दूर हो जाती है और ये गर्भवती महिलाओं के लिए भी काफी फायदेमंद औषधि है। दूसरी चीज आपने लेनी है बादाम। बादाम दोस्तों हमारे लिए काफी फायदेमंद है। बादाम खाने से आपका motapa घटता है, प्रोटीन आपको भरपूर मिलेगा यदि आप बादाम का सेवन करते हैं। बादाम में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे दिल के लिए भी काफी फायदेमंद है और हमारी त्वचा के लिए काफी फायदेमंद है। इससे दोस्तों आप अपना वजन भी घटा सकते हैं। दोस्तों तीसरी चीज आपने लेनी है gond. gond काफी फायदेमंद औषधि है, इससे आप इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं, अपनी इम्यूनिटी को मजबूत कर सकते हैं, मांसपेशियों को इससे मजबूत बना सकते हैं, हड्डियां इससे मजबूत हो जाएंगी यदि आप gond का सेवन करते हैं। ये gond जो है बच्चों के लिए भी काफी फायदेमंद है और प्रेग्नेंट लेडीज के लिए भी काफी फायदेमंद है, तो आप gond जरूर सेवन करें। दोस्तों आपने अगली चीज इसमें लेनी है kishmish, जो है वो काफी फायदेमंद होती है हमारे शरीर के लिए। इसमें फास्फोरस होता है, कैल्शियम और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों kishmish बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास में काफी हेल्प करती है। अगर आप भिगोई हुई kishmish खाते हैं तो ये भी आपके लिए काफी फायदेमंद है। दोस्तों इसमें आयरन होता है, मैग्नीशियम और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये हमारे दिल के लिए काफी फायदेमंद है और दोस्तों इससे आप अपनी कैल्शियम की कमी को दूर कर सकते हैं। ये खून बनाने की मशीन है, खून इससे इतना बढ़ जाएगा कि आपको डोनेट करना पड़ेगा यदि आप kishmish का सेवन करते हैं। बच्चों को भी kishmish का जरूर सेवन कराना चाहिए। अगली जो चीज लेनी है आपने, आपने लेने हैं tarbuj ke beej। Tarbuj ke beej काफी फायदेमंद होते हैं। इनमें दोस्तों प्रोटीन होता है, जिंक, आयरन काफी मात्रा में पाया जाता है। फाइबर भी इसमें होता है जो कि आपके मोटापे को कंट्रोल करने का काम करते हैं। इसमें कैलोरी कम होती है, इसलिए इन्हें जरूर खाना चाहिए। tarbuj ke beej होते हैं वो हार्ट के लिए काफी फायदेमंद हैं, डायबिटीज में भी काफी असर दिखाती है। ओवरऑल हेल्थ के लिए हमारे लिए काफी फायदेमंद है tarbuj ke beej। इन्हें वैसे तो tarbuj के साथ ही खाना चाहिए, लेकिन यदि आप इनको tarbuj के साथ नहीं खाते तो इनको अलग से रख लें और सुखा लें। सुखा कर दोस्तों इनके छिलके को उतार लें आप, और जो अंदर से ये गिरी निकलती है काफी हेल्दी होती है हमारे शरीर के लिए। इस तरीके से आपने ये पांचों चीजें घी में भून लेनी है। आप अलग-अलग करके इनको घी में भूनें। घी में भून कर ये और भी ज्यादा ताकतवर हो जाएंगी। और दोस्तों आपने इन सारी चीजों को सुबह खाली पेट लेना है दूध के साथ। आपने ये सारी चीजें भून कर रख लेनी है। कम से कम आपकी ये एक महीने आराम से चल जाएंगी और एयर टाइट डिब्बे में आपने बंद करके रख देनी है। और जैसे सुबह खाली पेट आप दूध का सेवन करें और दूध के साथ आपने इसका एक चम्मच हर रोज सेवन करना है। दोस्तों यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका जो हार्ट है वो मजबूत बन जाएगा, हार्ट में ब्लॉकेज है उसकी समस्या दूर हो जाएगी। यदि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है cholesterol control में आ जाएगा। डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए काफी हेल्प करेगा। आपका जो वेट है, वेट बढ़ रहा है, वेट को भी ये कंट्रोल कर पाएगा। और दोस्तों आपकी हड्डियां वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी। आपको जोड़ों का दर्द नहीं होगा, कमर में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है या नसों में कोई दर्द रहता है तो वो सब दर्द इससे दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों आप भी इस औषधि का आज से सेवन जरूर करें। सर्दियों में इस औषधि को जरूर खाएं ताकि आपकी जो नसें हैं वो खुली रहें, आप काम ठीक से करते रहें, आपके शरीर में ताकत रहे और 100 साल तक आप हेल्दी हष्ट पुष्ट जिएं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।